खरगोन पुलिस द्वारा बस सिस्टेंट पर अलर्ट मोड चेकिंग ड्राइवरों का कियाब ड्रिथिंग टेस्ट बसों में पैसंजरों की भी देखी विवस्था ओवरलोडिंग न करने की बात कही खरगोन डोंगर गाव बस हाथसे ने पुलिस और जिला प्रशासन को अलर्ट मोड पर ला दिया है इस हाथसे के बाद पुलिस जहां लगातार यातरी बस भारी वहनों में ओवरलोडिंग तेज रफतार पर रोक लगाने का प्रयास कर रही है वहीं जिला प्रशासन हाथसों के कारणों की जांच एवं घायलो वो म्रतकों की आर्थिक मिदत में जूटी है गुरुवार को पुलीस ने बस स्टेंट पर चेकिंग अभिहान चलाया SGOP राकेश गुपता ने बताया कि सड़क हाथसों को रोखने के लिए यातायात एवं थाना पुलीस द्वारा शराब पीकर वहान चलाने वालों के खिलाफ अभिहान चलाया जा रहा है जिसमें नशेडी वहान चालकों पर कारवाही की जा रही है यह जिए वह पॉजिटिव आता है तो ब्लड सेंपल लेकर फिर सक्त कारवाही करेंगे उनके खिलाब भी करेंगे और उनके मोटर मालिक के खिलाब भी करेंगे कि वह ऐसे लोगों को क्यों परमिट करते हैं जो शराब पीकर गाड़ी चलाते हैं डिजियाना न्यूज निवार्ड रेपोर्ट खरगोन पार की पलपल की खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारा चेनल डिजियाना न्यूज निवार्ड को सब्क्राइब जरूर करें